मैं हूँ आचार्य प्रतिष्ठा। भारत जो पूरे विश्व को स्वास्थ्य प्रदान करता है, भारत जिसने पूरे विश्व को योग का वरदान दिया, ये दुर्भाग्य की बात है कि आज स्वयं वो भारत डायबिटीज़ और हार्ट एलिमेंट्स की कैपिटल बनता चला जा रहा है। डायबिटीज़, मधुमेह, जिसे हम शर्करा भी कहते हैं, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम में योग आपके लिए रामबाण का कार्य कर सकता है। यदि आप नियमित रूप से योगाभ्यास करते हैं तो आप डायबिटीज़ की समस्या को कंट्रोल भी कर सकते हैं और इससे निजात भी पा सकते हैं। मैं आपको बताऊंगी कौन सी वो आसान सी योग की क्रियाएं हैं जिनके माध्यम से आप अपने पैंक्रियाज को एक्टिवेट कर सकते हैं। आपके पैंक्रियाज स्वस्थ होंगे तो आपके शरीर के भीतर इंसुलिन स्वतः जनरेट होने लगेगा और आपको बाहरी इंसुलिन, चाहे वो आप इंजेक्शन से लेते हैं चाहे वो आप मेडिसिन से लेते हैं, उसकी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कौन सी हैं वो आसान सी योग की क्रियाएं, ये मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले आज का योग विचार। यदि आपके पैसे ख़त्म हो जाएं तो 90% ऑफ योर फ्रेंड्स एंड रिश्तेदार, यानी 90% आपके रिश्तेदार और आपके दोस्त भी कम हो जाएंगे। इससे हमें ये पता लगता है कि सच्ची मित्रता सच्चे मित्र के साथ कीजिए और आपका सच्चा मित्र है आपका स्वास्थ्य। स्वस्थ रहें, ये जीवन में बहुत आवश्यक है। आइए जानते हैं वो आसान सी योग की क्रियाएं जिनका आप अभ्यास करेंगे डायबिटीज़ की समस्या को गुड बाय कहने के लिए। सबसे आप पहले हम करेंगे अर्धमत्स्येंद्रासन, और अर्धमत्स्येंद्रासन के लिए इस प्रकार से पैरों को सामने फैला देंगे और बाएं पैर को ऐसे मोड़ना कि दाएं हिप को छू जाए आपकी बाएं एड़ी, और दाएं पैर को इस प्रकार से खड़ा सीधा रखेंगे हम। अब दायां पैर फोल्ड है तो बायां हाथ यानी बाएं बगल में दाएं घुटने को ले जाना है इस तरह से, और दाएं पैर को पकड़ लेना। अगर आप ऐसे नहीं पकड़ सकते तो कुछ लोग पैर का अंगूठा पकड़ लेते हैं, वो भी नहीं तो पतलून या पजामा पकड़ लेते हैं, लेकिन कोशिश करें कि पूरा आप इसको ग्रिप कर पाएँ। और ये हाथ या तो आप पीछे इस तरह ले जाइए, लेकिन इनिशियल स्टेज में आप उसको ज़मीन पर रख के दाएं तरफ ट्विस्ट कर लें। नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ यहाँ रुकना और फिर हाथ को वापस ले आना और पैर की स्थिति बदल लेना। अब हमारा बायां पैर खड़ा है तो बाएं घुटने को दाएं बगल में टिकाना और बाईं तरफ से ट्विस्ट करना।
यथा सामर्थ्य रुकना, फिर वापस आ जाना, पैरों को सामने की ओर फैलाना, हाथों को पीछे टिका देना, गर्दन को ढीला छोड़ देना। चार से पांच बार आप इसका अभ्यास करें। कुछ लोग इसका अभ्यास नहीं कर पाते तो वो वक्रासन का अभ्यास करेंगे। वक्रासन के लिए भी हम इसी स्थिति में बैठते हैं और दाएं पैर को इस तरह से फोल्ड कर लेते हैं। कुछ क्रॉस नहीं करना, सीधा दाएं पैर को ऐसे रखना, दाएं हाथ को ऐसे रखना और बाएं बगल में दाएं घुटने को ले जा करके दाएं पैर को ही बाएं हाथ से पकड़ लेना, दाएं तरफ ट्विस्ट कर लेना। It is very very simple. जो लोग अर्धमत्स्येंद्रासन नहीं कर पाते वो इसका अभ्यास करेंगे। वापस ले आना हाथ को, पैर को फैला देना, फिर बाएं पैर को फोल्ड करना और यही क्रिया दाएं हाथ से रिपीट करते हुए बाएं तरफ ट्विस्ट करना, एक्सहेल एंड बैक, हाथ को वापस ले आना, गर्दन को पीछे ढीला छोड़ देना। इसको भी आप तीन से चार बार तक रिपीट कर सकते हैं। अब हम अंत में लेते हैं मंडूक आसन का अभ्यास, और मंडूक आसन करने के लिए हम वज्रासन में बैठ जाते हैं। वज्रासन में बैठ करके बाएं हाथ से मुट्ठी बना लेते हैं। यहाँ पर एक चक्र देख रहे हैं आप, हाँ, और यहाँ पर भी एक चक्र है, एक भंवर है, नाभि जिसको हम नेवल कहते हैं, उसमें इसको टिका देना। कुछ लोग इसे ऐसे टिका देते हैं, ऐसे नहीं टिकाना, सीधा खड़ा यानी इस स्थिति में टिकना चाहिए। और दाएं हाथ से पताका मुद्रा लेकर के इसको अपनी मुट्ठी के ऊपर टिका देंगे और फिर सांस भरते हुए आगे की ओर झुकना, पहले लोअर बैक, फिर मिडिल बैक और फिर चेस्ट, और आपका फेस सामने की तरफ रहेगा। आंखें बंद, सांस को भीतर रोक करके रखेंगे। फाइनल स्थिति में आपको अपने हाथ पर, अपनी मुट्ठी पर बीट, नाभि की बीट, जैसे हार्ट बीट होती है, ऐसे बीट सुनाई देगी, उस पर ध्यान टिकाना। जब लगे और सांस नहीं रोक पा रही हूँ या रोक पा रहा हूँ तो सांस छोड़ते हुए शरीर को वापस ले आना, पूरे शरीर को ढीला छोड़ देना, धीरे धीरे से आंखें खोल लेना। तीन से चार बार आप इसको भी रिपीट कीजिए। साथ में आप सूर्य नमस्कार का अभ्यास कीजिए, नाड़ी शोधन प्राणायाम का अभ्यास कीजिए। क्रियाओं का नियमित अभ्यास कीजिए। और हमारी सबसे पहली पुस्तक जो हमने लिखी थी लॉन्ग बैक, वो थी diabetes why die a bit easy. जाते जाते क्या आपको अपने भोजन में चेंजेस करने हैं वो ज़रूर लेते जाएं। हमारा जीवन में हम षड रस का सेवन करते हैं। षड रस होते हैं, छः प्रकार के टेस्ट होते हैं, और उसमें भी हम चार प्रकार के तो ले लेते हैं, जिसमें कि खट्टा, मीठा, चटपटा, चरपरा, लेकिन कड़वा और कसैला उसका सेवन नहीं करते। तो डायबिटीज़ के पेशेंट्स को ये जो बाकी बचे हुए दो रस हैं, यानी कड़वा और कसैला, उसका सेवन करना है। आप छोटी छोटी सी चीज़ें अपनी लाइफ में अपना सकते हैं, जैसे आप मेथी का सेवन कीजिए, रात को मेथी के दाने ले लीजिए, पानी में भिगो दीजिए, ओवरनाइट इन्हें सोक्ड रहने दीजिए, सुबह कोई पानी भी पी लीजिए और मेथी को निगल लीजिए। इसके साथ आप अपने डाइट में करेले का जूस का सेवन कर सकते हैं, उसे ऐड कर सकते हैं। आप लौकी के जूस को भी ऐड कर सकते हैं, पर करेले को लौकी के साथ, लौकी को करेले के साथ, करेले को टमाटर के साथ, टमाटर को किसी और चीज़ के साथ मिक्स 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 करके नहीं खाएं। ये आपके लिए बहुत नुकसानदायक हो सकता है। करेला मीन्स प्योर करेला, लौकी मीन्स प्योर लौकी, इनके जूसेस को आप मिक्स नहीं करेंगे। आप नीम का सेवन कर सकते हैं, नीम की स्टिक ले लीजिए और दातुन ले, अगर आप नीम के पत्ते खा सकते हैं तो ये तो सर्वोत्तम है। यानी दिन की शुरुआत अगर आप दो नीम के पत्ते खा करके करें तो आपकी इम्यूनिटी भी बहुत स्ट्रांग रहेगी, आपका ब्लड प्योरीफाइड रहेगा, डायबिटीज़ तो आपको कभी हो ही नहीं सकती। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप नीम की स्टिक ले लीजिए, जिसको हम दातुन कहते हैं, और इस इस तरह से उसको चबाइए, जो अंदर रस बचेगा उसको भीतर ले लीजिए और जो डंडी है उससे अपने दांत को जैसे हम पेस्ट करते हैं, ब्रश करते हैं, ऐसे क्लीन कर लीजिए, तो आपके दांत भी स्वस्थ रहेंगे और आपको आपका डायबिटीज़ भी, आपका शुगर लेवल भी कम होना शुरू हो जाएगा। पानी खूब पीजिए, प्रकृति के साथ समय बिताइए, हरी हरी घास पर थोड़ी देर चलिए ज़रूर, स्ट्रेस से दूर रहिए, गहरी अच्छी नींद लीजिए और हमारा कार्यक्रम देखते रहिए।